Hi friends, welcome back to cim design solution. तो दोस्तों आज जो आपके लिए एक जो 20 लीटर का जो bubble cap आती है उसकी जो है कंप्लीट mould design आपको बना के दिखाने वाला हूँ। आज का जो मोल्ड होने वाला है इसमें हम कंप्लीट डिटेल में बात करेंगे, कौन सी इंसर्ट का काम कैसे होता है, इसको कैसे बनाना है। दूसरा चीज है यहाँ पे जैसे हम टू बनाते हैं, टू में हर एक एक डिटेल के बारे में हम बात करेंगे। यहाँ पे देखोगे तो आपको मैनिफोल्ड प्लेट के कैसे डिजाइनिंग करना है, क्या डिटेलिंग रखना है, तो यहाँ पे आपको ये पता लग जाएगा। दूसरा आपको जो शॉप ड्राइंग बनाते हो तो इसकी डिटेलिंग में क्या क्या चीजें ध्यान रखना होगा वो आपको क्लियर हो जाएंगे। तीसरा जो हम मोल्ड बेस बनाते हैं, जैसे हम मोल्ड बेस की डिटेलिंग करते हैं उसको हमको किस तरीके से डिटेलिंग करना है, क्या क्या पैरामीटर ध्यान रखना है वो भी आपको हो जाएंगे। सेकंड आपको यहाँ पे आप ध्यान से एक बार देखोगे ना तो आपको ये पता लग जाएगा जो भी लेड का काम है, जो भी ईडीएम का काम है, उसको आपको किस तरीके से मेंटेन करना है इस वीडियो में आपको पता लग जाएगा। बहुत ही इंटरेस्टिंग सा वीडियो होने वाला है, इसमें मैं एक एक चीजें बना के दिखाऊंगा, लास्ट तक वीडियो देखना है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले जो मेरा कंपोनेंट है, इस कंपोनेंट की हम जो है श्रिंकेज ले लेंगे। तो श्रिंकेज लेने से पहले इस कंपोनेंट की आपको मटेरियल पता होना चाहिए। बेसिकली हम यहाँ पे मटेरियल क्या यूज करते हैं। जो मेरा यहाँ पे कंपोनेंट है तो कंपोनेंट जो है मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ, मेरा जो यहाँ पे टू डी ड्रॉइंग पे आपको मैं दिखा दे रहा हूँ। और यहाँ पे जो मेरा पार्ट डिस्क्रिप्शन है आप देख पाओगे, जो मेरा पार्ट वेट है देखिए ठीक है, यहाँ पे जो है अराउंड तीन ग्राम का पार्ट अराउंड यहाँ पे आ जाएगा। आपका जो रेजिन है आपका एच डी पी ही कितना है यहाँ पे मैं मेंशन कर रखा हूँ, और L D P E twenty four F S S zero four zero seventy percent हम यूज कर रहे हैं। उसी अकॉर्डिंग जो है यहाँ पे मैं श्रिंकेज वगैरह डालूंगा। तो यहाँ पे कंपोनेंट पे मुझे ऑलरेडी श्रिंकेज एडेड है, तो यहाँ पे मैं कोई श्रिंकेज नहीं लूंगा, सीधा मैं जाऊंगा इसकी मैं एक सरफेस जनरेट करूंगा। ठीक है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको टेंशन कर लेंगे और यहाँ पे जितना भी फेसेस है, ठीक है, जितना भी फेसेस है तो फेसेस को मुझे सिलेक्ट कर लेना है। ठीक है, तो एक एक करके आपको यहाँ पे फेसेस सिलेक्ट कर लेना है। ध्यान रखना है कोई सरफेस वगैरह मिस ना हो, अगर मिस हो जाएगा बाद में आपको फिर दिक्कत होगा, तो आपको ध्यान रख के एक एक सरफेस को सिलेक्ट कर लेना है। ठीक है, तो मैं यहाँ पे ओके कर देता हूँ और जो मेरा पार्ट बॉडी है मैं इसको हाइड कर देता हूँ। ठीक है, यहाँ पे मेरा यहाँ पे हो गया है। अब दोस्तों देखो, ये जो मेरा कॉन्सेप्ट है इनको मुझे एक दूसरा आइटम बनाना है, मतलब दूसरे हिसाब से मुझे बनाना है। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, यहाँ पे जो मेरा स्केच है तो यहाँ पे इनको मैं ले जाऊँगा तीस एम एम तक। ठीक है, अभी मैं रैंडमली रैंडम साइज ले रहा हूँ। और इधर पे देखो यहाँ पे एक ही कर्व है, तो मैं यहाँ पे ब्रिज भी ले सकता हूँ और मैं यहाँ पे स्प्लाइन भी ले सकता हूँ। तो इसको थोड़ा अलग तरीके से करना होगा। देखो अगर मैं ब्रिज करता तो इस सरफेस को फ्लिप करना पड़ता, फिर भी ये जो रेडियस गेन हो रहा है, ये जो रेडियस मुझे मिल रहा है twenty seven point five one three, ये मुझे एक्चुअल में मीट नहीं होगा। तो इस तरीके से प्रोसेस के लिए आपको क्या तरीका लगाना पड़ेगा बताता हूँ, पूरा देखना वीडियो में, बहुत कुछ चीज़ें आपको समझ में आएंगी। तो ये जो मोल्ड है खूब चलता है लोकल इंडस्ट्री में, ठीक है, और इसमें प्रॉफिट बहुत बढ़िया है।
इस तरीके से मोल्ड बनाने के लिए क्या क्या आपको पैरामीटर वगैरह ध्यान रखना होगा पूरा बताऊंगा, वीडियो क्लास तक देखना है आपको। देखो ये सरफेस तो मेरा बन गया इधर पे, ठीक है, ये मेरा सरफेस बन गया, बट एक्चुअल में ये सरफेस सही नहीं है। तो मैं क्या करूंगा, इसको मैं इसके अकॉर्डिंग मैं यहाँ पे रिप्लेस कर दूंगा, ठीक है, इसके अकॉर्डिंग मैं रिप्लेस कर दूंगा। और ये जो फालतू का कर्व है ना, इनको मैं हंड्रेड कर दूंगा, ठीक है। तो हंड्रेड लेयर जो है मैं यहाँ पे हाइड करूंगा, डन। अब दोस्तों देखो यहाँ पे जो है सरफेस जो है, सरफेस जो है देखो क्या है, कुछ हद तक जो है बाहर है, कुछ हद तक अंदर है, ठीक है। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, ये जो सरफेस है इसको हमको जो है आंसू करना पड़ेगा, ठीक है, ठीक है, कर दिया। फिर इसके बाद मैं इनको सिलेक्ट करूंगा, ये जो सरफेस है इसको सिलेक्ट करूंगा और मैं इनको सिलेक्ट करूंगा, ठीक है। यहाँ पे इसको मैं रिवर्स डायरेक्शन करके ओके कर दूंगा। तो इतना पोर्शन जो है मुझे अंदर रहना चाहिए और जो कंपोनेंट है कुछ पोर्शन मेरा बाहर रहेगा। मैं आपको दिखा देता हूँ, ये जो पोर्शन होगा कुछ पोर्शन मेरा अंदर रहेगा और जो कुछ पोर्शन मेरा बाहर रहेगा, सेक्शन काट के मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, ठीक है। तो इस तरीके से मेरा कुछ बनेगा, ठीक है। यहाँ तक आपको समझ में आ गया है। अब नीचे जो पोर्शन है इनको मैं क्लोज कर देता हूँ, नीचे जितना भी पोर्शन है इनको मैं क्लोज कर देता हूँ, ठीक है। तो हम इसको क्या कर देते हैं, क्लोज कर देंगे। तो यहाँ पे हम बाउंडेड प्लेन लगा देंगे, ठीक है। अब इनको हम सीव कर लेते हैं, ठीक है। सॉलिड बन गया, ठीक है, सॉलिड बन गया। और दोस्तों इसको मुझे एक सर्टेन डिस्टेंस तक ले जाना है, ठीक है। तो इसको मैं रिवर्स डायरेक्शन कर दूंगा, यहाँ पे मैं हंड्रेड एम एम, ठीक है, हंड्रेड एम एम में ले जाऊंगा, माइनस हंड्रेड एम एम डालना पड़ेगा, है ना। कहीं पे गड़बड़ हो रहा है, ठीक है। इतना मेरा अभी तक ये रहेगा। और ये जो फालतू का चीज है ना, मुझे इसको नहीं चाहिए तो मैं इसको डिलीट कर दूंगा, मुझे क्लीन सरफेस चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे दोस्तों ध्यान से देखिएगा, इनको जो है ना मैं टेन एम एम का जो है कॉलर दूंगा, ठीक है। और ये जो ऑफसेट है मैं सिंगल ऑफसेट कर देता हूँ। और यहाँ पे जैसे मैं जी डाल के थर्टी टू का एराम कर दूंगा मैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे रिसाइज फेस में जाऊंगा, रिसाइज फेस, रिसाइज फेस आपको नहीं मिलेगा, आपको कस्टमाइज बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं सिक्सटी फोर कर दूंगा, डन। अब इनको जो है अभी मैं यूनिट कर दूंगा, ओके। अभी जो है हम इसकी सेंटर वाला पोर्शन बनाएंगे, मतलब सेंटर वाला पोर्शन बोले तो आपको मैं अगर समझाऊं इजी लैंग्वेज में, हम जो है ये वाली पोर्शन बनाएंगे, ठीक है। ये जो सेंटर में जो आप देख पाओगे ना, जिसमें से आपका एयर इजेक्शन होगा, जो यहाँ पे वाल्व टाइप का देख रहे हो, तो हम ये वाला पोर्शन बनाएंगे, ठीक है। तो ये वाला पोर्शन जो है बनाने के लिए सबसे पहले आपको ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है। हम यहाँ पे एक स्केच ले लेंगे, ठीक है।
ये जो स्केच होगा ये मैं ले लूँगा सेवनटीन समथिंग जो है यहाँ पे मुझे लेना पड़ेगा। तो मैं अप्रोक्सीमेटली यहाँ पे सेवनटीन पॉइंट फोर इंटू टू कर लूँगा, ठीक है, इंटू टू, ठीक है, इतना मेरा आ जाएगा थर्टी फोर पॉइंट एट। ये मेरा एक स्टैंडर्ड आएगा, ठीक है। अब इनको जो है ना मैं इधर पे स्प्लिट कर दूंगा, क्या कर दूंगा, स्प्लिट कर दूंगा, ठीक है। यहाँ पे मैं इनको स्प्लिट कर दूंगा, जो कर्व होगा मैं इधर से सिलेक्ट करके मैं यहाँ पे इसको स्प्लिट कर दूंगा। ये जो आप, जो डायमेंशन आप देख पाओगे यहाँ पे आप इसको वेरीफाई कर सकते हो। सेवनटीन पॉइंट आई थिंक एट का होगा, तो हम यहाँ पे देख लेते हैं। ये जो मेरा जो इंटरनल डायमीटर है इसको हम एक बार देख लेते हैं, कहीं पे भी आपको कोई वो नहीं लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे देख पा रहे हो थर्टी, थर्टी कितने का है, थर्टी सिक्स का है, ठीक है। यहाँ पे आपका थर्टी सिक्स का है और ये जो देख पा रहे हो देखो थर्टी फाइव पॉइंट सिक्स है, मतलब आपका जो है थर्टी फाइव पॉइंट सिक्स है, तो आपको यहाँ पे सेवेंटी पॉइंट एट लेना पड़ेगा, राइट। तो यहाँ पे जो स्केच है तो आपको ध्यान रख लेना है, सेवनटीन पॉइंट आपको यहाँ पे एट लेना पड़ेगा, डन, ठीक है। देखो यहाँ पे ये मेरा हो गया है, ठीक है, यहाँ पे ये मेरा हो गया है। तो दोस्तों यहाँ एक चीज और ध्यान रखने वाली बात है, जैसे ये वाली जो एरिया है इसको मुझे जो है स्प्लिट करना पड़ेगा। अब स्प्लिट क्यों करना पड़ेगा आपको ध्यान से देखना, ठीक है। मैं यहाँ पे इसको जो है, यहाँ पे जो है मैं इनको प्लस नाइन्टी सिक्स का, देखो ये एक तरीके से, एक तरीके से एक फॉर्मूला लगाना पड़ेगा आपको, फॉर्मूला लगाना पड़ेगा यहाँ पे एक तरीके से। यहाँ पे हम इनको जो है आ, ये जो आप कार्व देख पाओगे ना, इसको हम ले आते हैं और ये जो पोर्शन देख पा रहे हो इस पोर्शन को जो है हम अराउंड 96 या 100 एम एम, नाइन्टी सिक्स एम एम होगा, तो इसको मैं बाहर निकल के ले आऊँगा, ठीक है। तो आपको कंफ्यूजन ना हो तो इसको मैं कलर चेंज कर देता हूँ, तो इसको थोड़ा सा हम डार्क कलर पे ले लेते हैं, ठीक है। अब दोस्तों देखो यहाँ से आ, ये जो पोर्शन है इनको जो है मुझे अगेन स्प्लिट करना पड़ेगा क्योंकि मुझे ऊपर का वाल्व बनाना है, ठीक है। तो ये जो वाल्व होगा अराउंड टू जीरो फाइव के आसपास मैं इसको स्प्लिट करूँगा, ठीक है। इसको मैं हाइड कर लेता हूँ और इनके एक सर्टेन डिग्री देना पड़ेगा, जो हम स्पेसिफाइड डिग्री लेते हैं, थर्टी डिग्री का हम लेते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे थर्टी डिग्री कर लूँगा, ठीक है। अब ये जो थर्टी डिग्री है ये बाहर निकल के आ रही है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, इसको काटना पड़ेगा, राइट। तो इसको यहाँ पे काटना पड़ेगा, सॉरी उल्टा काट दिया मैंने, मुझे इनको काटना है टारगेट टू लिस्ट से, ठीक है। अब मैं इनको जो है डिलीट बॉडी कर दूंगा, तो मेरा यहाँ पे ये शेप आ गया, ठीक है। आप देख पा रहे हो यहाँ पे ये शेप आ गया। तो इनको जो है हम यहाँ से इसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे, सब्ट्रैक्ट कर दिया। अब इन दोनों को हम ऐड कर देंगे, ठीक है।
परफेक्ट। यहाँ पे जो ये एरिया है इनकी भी कलर मैं चेंज कर देता हूँ, ठीक है, इसका भी कलर मैं चेंज कर देता हूँ। सेक्शन ऑन कर दूंगा तो आपको समझ में आ जाएगा। डन। अब दोस्तों देखो यहाँ पे इतना काम तो हो गया, लेकिन अभी यहाँ का काम खत्म नहीं हुआ, क्योंकि यहाँ पे क्या होगा, जीरो जीरो तो रहेगा नहीं, है ना। तो यहाँ पे कुछ सर्टेन टॉलरेंस वगैरह आपको देना पड़ेगा। तो हम इसको क्या कर देते हैं, थोड़ा अलग तरीके से बनाएंगे। हाँ, तो ये जो है ना, इसको मैं माइनस थर्टी फाइव में स्प्लिट करूंगा पहला वाला। तो सेकंड वाला जो होगा ना, यहाँ पे मैं सेकंड वाला जो है इसको मैं सत्तर एम एम में कराऊंगा, ठीक है, सत्तर एम एम में इसको मैं स्प्लिट करूंगा, ठीक है। तो मैंने इसको दो पोर्शन में कर दिया, मतलब दो पोर्शन में इनको मैं स्प्लिट कर दिया। तो सबसे पहला वाला जो होगा ना, इसको मैं पॉइंट फाइव का ऑफसेट करूंगा, मतलब यहाँ पे अगर मैं आपको दिखाऊँ ना तो आपको समझ में आएगी। यहाँ पे देखिए ना ध्यान से, तो देखो यहाँ पे जो है, देखो यहाँ पे क्या फंस रहा है, एक तरीके से स्प्रिंग टाइप का है जो है, एक तरीके से जो है हम यहाँ पे लगाएंगे, इसकी टॉलरेंस अलग होगा। फिर उसके बाद जो होगा ना, इनकी टॉलरेंस अलग होगा। देखो यहाँ पे टॉलरेंस अलग है, यहाँ पे टॉलरेंस अलग है। तो ये जो होगा ना, हम ये एक एम एम का, हम पॉइंट फाइव का अब गैप देना पड़ता है, ठीक है। यहाँ पे देखो पॉइंट सेवन का जो है अराउंड जो है है इधर पे, और दूसरा जो है इसमें पॉइंट, यहाँ पे पॉइंट फाइव है, ठीक है। तो मैं इसको पॉइंट फाइव का ऑफसेट करूंगा, और इधर पे जो है ना थोड़ा सा ज़्यादा है, तो ध्यान से देखिएगा ना, तो इस फेस से इस फेस का होगा आपका थ्री पॉइंट फाइव, तो अराउंड फोर का हम ऑफसेट करेंगे। मैं दिखाने का रीजन यही है, मतलब आपको बाद में पता लगेगा कि किस लिए हमने इसको हटाया। तो मैं इसको माइनस जीरो पॉइंट फाइव जो है इसको ऑफसेट करूंगा, ठीक है, और इसको जो है माइनस फोर एम एम का मैं ऑफसेट कर दूंगा, ठीक है। तो माइनस फोर एम एम क्यों करा, आप, आपको समझ में आ गया है यहाँ पे, क्योंकि आपने टू डी आपने देख लिया है, है ना। इस तरीके से देखो यहाँ पे फोर एम एम मैंने किस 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 लिए करा, यहाँ से यहाँ तक फोर पॉइंट टू, मतलब टू यहाँ पे जो है ऑफसेट है, तो यहाँ पे करूंगा ना तो फोर हो जाएगा। तो आपको फोर एम एम जो है आपको यहाँ पे लेना है। ये मेरा काम हो गया है, तो इनको मैं यूनिट कर दूंगा, ठीक है, समझ में आपको आ रहा है। इनको ले आते हैं। अब दोस्तों देखो यहाँ पे ये जो एरिया है ना, नीचे से इसको आ, का, इसको होल्ड करने के लिए ना मुझे यहाँ पे ग्रुप काटना पड़ता है। मतलब देखो यहाँ पे जो अलग सा वाशर है जो इसको होल्ड करके रखेगा, मतलब ये जो पोर्शन है ना, ये पोर्शन आगे पीछे जाना पड़ेगा, तो इसको एक्सुएट कौन करेगा। यहाँ पे एक जो है मेरा क्या है, यहाँ पे एक बूश है। अब ये जो बूश है इसको कौन असेंबली करेगा, ये बूश को असेंबली कौन करेगा, बूश को असेंबली करेगा ये जो है इजेक्टर असेंबली, ठीक है। अब ये इजेक्टर असेंबली जो है देखो यहाँ पे कपलिंग, कपलिंग दे रखा हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे कपलिंग दे रखा हूँ। इस कपलिंग को करने के लिए मुझे यहाँ पे एक बूश लगाना पड़ेगा। ये जो बूश है इस बूश के लिए मुझे ग्रुप काटना पड़ेगा। ये जो ग्रुप है ये अराउंड सेवन एम एम का है, ये स्टैंडर्ड आता है आपकी मिसुमी का, ये सेवन एम एम का है। और जो ये मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है।
मैं जो ये रखूँगा, देखो सेवन एम एम का है अराउंड, और यहाँ पे जो ये आपका आता है 2.5 का, ठीक है। जिसको भी इस तरीके से डिजाइन वगैरह बनवाना है ना तो कांटेक्ट कर सकते हो। मैं इस तरीके से डिजाइन वगैरह बनाते रहता हूँ, सारा चीज़ें स्टैंडर्ड मिलेंगे और आपको ट्रायल प्रूफ मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ना, मैं यहाँ पे, आ, सेवन एम एम है और नीचे से मुझे सिक्सटीन एम एम रखना है, सिक्सटीन एम एम, और इधर से मुझे सेवन एम एम स्पेस रखना है और यहाँ पे मुझे सब्ट्रैक्ट कर देना है, ठीक है। और यहाँ पे भी मेरा plus seven M M add हो जाएगा। और मैंने आपको क्या बताया था, टू साइडेड करके 2.5, राइट। तो हम जो है यहाँ पे minus two, minus two point five, ठीक है, 2.5 हमको उसको रखना है। तो ये मेरा एक तरीके से क्या हो जाएगा, एक तरीके से मेरा यहाँ पे मेनली जो इंसर्ट होगा वो आ जाएगा। लेकिन यहाँ पे देखो ना, कुछ पर्सन जो यहाँ पे बाहर निकल के रखा है, इसको क्या करना है इसका भी बताऊंगा, लास्ट तक देखते रहना है आपको। तो दोस्तों अब देखो यहाँ पे जो मेरा मेन कोर हो गया उसमें मुझे कूलिंग भी देना है, राइट। तो मुझे इन पे कूलिंग भी देना है। तो मुझे कूलिंग देने के लिए मैं सबसे पहले क्या करूंगा, एक, अ, स्केच लूंगा। अब जो कूलिंग की जो होल होगा, बीच में जो वाफेल आएगा उसका डाय-, उसका डायमीटर अलग है, लेकिन मैं जो मेन ड्रिल करूंगा ना वो मैं 20 एम एम का करूंगा, ठीक है। तो वो करूंगा मैं 20 एम एम का। आप देखते रहना मैं क्या करने जा रहा हूँ। तो मैं अराउंड जो है इनको, माइनस टू हंड्रेड का कर दे रहा हूँ, ठीक है। माइनस टू हंड्रेड का मैं इसमें कर दे रहा हूँ, ठीक है, ठीक है ना। अब यहाँ पे इसको जो है हम सेम्पर कर देंगे, ठीक है। यहाँ पे जैसे 10 20 का लिया तो 10 का तो सेम्पर करना पड़ेगा ना, तो इस तरीके से मैं इनको जो है चैम्फर कर दूंगा। और यहाँ पे एकदम ऊपर तक ले नहीं जाना है। देखो यहाँ पे भी आपको देखो कितने का ले रखा हूँ, देखो यहाँ पे मैं 20 का ले रखा हूँ, और जो 9 का जो यहाँ पे 9 एम एम का डायमीटर का बफेल हम यहाँ पे इनलेट करेंगे, ठीक है। तो ये वाला ये ध्यान रखना पड़ेगा जब भी कूलिंग वूलिंग करोगे। तो ओवरऑल जो यहाँ पे चैनल है ना, तो जो ओवरऑल चैनल है आप देख पाओगे 13, सॉरी मैंने कहीं और सिलेक्ट कर लिया। देखो यहाँ पे जो ओवरऑल चैनल है कितने का है, 20 का है। जो मेन चैनल आपका जो आएगा ना इधर पे, तो आप देखोगे ना 13 का आएगा, और उसके अंदर जो आएगी मतलब जो इंटरनल डाया का आएगा वो आपका आएगा 9 का, जो हमने यहाँ पे हाईलाइट कर रखा है कि 9 का जो यहाँ पे बनेगा। तो ये छोटी छोटी चीजें आपको यहाँ पे आइडेंटिफाई करना पड़ेगा सो that आपको बनाने में दिक्कत ना आए, है ना। तो ये जो मेरा मेन कोर है, मेन कोर का काम तो मेरा यहाँ पे हो गया। तो मैं यहाँ पे फाइल को सेव कर लेता हूँ।
अब दोस्तों यहाँ पे हम जो बाहर वाली पोर्शन है ना, हम वो बनाते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे एक स्केच ले लूँगा सबसे पहले और यहाँ से मैं सेंटर लूँगा, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, अराउंड थर्टी नाइन एम एम का है, इंटू मैं कर दूंगा टू, ठीक है। अब ये जो एरिया है इसको मैं ले जाऊंगा एट्टी एम एम का, ठीक है। कितने एम एम का? हंड्रेड एम एम का। चलो मैं इसको नान कर देता हूँ और इनको जो है मैं इस डायरेक्शन में ले जाता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे मैं बीस एम एम जो है नीचे से मैं इसको मार्च कर लेता हूँ, ठीक है, ठीक है। इसको करने से पहले एक चीज़ ध्यान रखना है, अभी तक मैंने नहीं बताया आपको, अब आप देख लीजिएगा क्यों। ये जो आ, ये जो आपकी डिजाइन है, ये डिजाइन पे क्या आती है, कॉर्नर पे आती है फ्लास्क, क्योंकि थिन एरिया होती है। तो यहाँ से ध्यान से देखोगे ना तो ये मेरा जीरो जीरो पे नहीं है। जिसने भी यहाँ तक वीडियो नहीं देखा ना उसने ये वाला चीज़ें आपको पता नहीं चला, इसीलिए वीडियो पूरा देखना, बहुत सारा चीज़ें पता लग जाएगा। कितना है, तीस माइक्रॉन जो है ना ऑफसेट है, है ना। क्यों ऑफसेट करा तीस माइक्रॉन? क्योंकि अगर मैं इसको जीरो जीरो करता ना तो ये जो एज होता ना, यहाँ पे पार्टिंग जो मोटा आता, बार टाइप का आता। अब मैं इसको जो है तीस माइक्रॉन ऑफसेट करके रखा हूँ, ये करना जरूरी है। अगर आपने यहाँ तक वीडियो नहीं देखा ना जिसने भी, उसको यहाँ तक फिर समझ नहीं आएगा, समझे। तो मैं क्या करूंगा, ये जो फेस है ना, इस फेस को मैं तीस माइक्रॉन कम कर दूंगा। तो मैं क्या करूंगा, minus zero point zero three, ठीक है। किस तरफ जाएगा, ये जाएगा ऑपोजिट साइड। देखो ये किस तरफ जा रहा है, माइनस में जा रहा है, तो ऑपोजिट साइड में गया। ये कितने का आना चाहिए, देखो अभी देखो, समझ में आ रहा है क्या बोलना चाह रहा हूं मैं। अब ये जो मैंने इसको अभी ऐड करा ना, ये जो मैंने ऐड करा, इसको मैं इससे सब्ट्रैक्ट कर दूंगा, डन। अब इससे मैं इसको सब्ट्रैक्ट कर दिया है। अब जो ये फालतू का है इनको मैं डिलीट कर दूंगा। अब आपको देखो ये जो कर्व है, इस कर्व का मुझे जरूरत नहीं है। आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है ना मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ। अब देखिएगा इधर पे, ये अभी सब सब्ट्रैक्ट करेंगे इसको भी। अब देखो ना इधर पे जीरो जीरो पे नहीं होगा, यहाँ पे पॉइंट थ्री ऑफसेट होगा। अब तो देखो मैं यहाँ पे अपडेट डिस्प्ले कर देता हूँ, ये जो है ना पॉइंट थ्री ऑफसेट होना चाहिए, ठीक है। तो ये छोटी छोटी चीजें आपको कोई बताने वाला नहीं है, जब तक आप नहीं सीखोगे खुद से नहीं आएगा, तो ये सब चीजें के बारे में आपको आइडिया कहीं से नहीं मिलने वाला है। तो बेटर होगा आप एक्सपीरियंस डिजाइन से बनाओ, तो ये सब प्रॉब्लम आपको नहीं होगा। तो यहाँ से भी इनको मैं सब्ट्रैक्ट कर दूंगा, ठीक है। तो यहाँ से ये वाला इंप्रेशन इधर पे आ जाएगा। मेरा भी सेक्शन जो है कटा हुआ है, तो सेक्शन को मैं हटा के दिखा देता हूँ। तो ये पोर्शन जो है ना यहाँ पे आपका ईडीएम होगा, ठीक है। अब मैं इनको ले आता हूँ, डन। हम इसको सेक्शन काटते हैं सो that आपको समझने में और इजी होगा। और दोस्तों यहाँ पे एक चीज और मैं बता देता हूँ आपको, यहाँ से ऊपर से ना हम इसको मैं 20 एम mm का ये कर लूँगा, ठीक है। 20 एम mm का मैं यहाँ पे डालूँगा और यहाँ से मैं ना वन साइडेड ऑफसेट कर दूंगा, फॉर एग्जाम्पल मैं थ्री का कर दूंगा और वन साइडेड की जगह हम टू साइडेड कर देते हैं, नहीं तो फिर यहाँ पे प्रॉब्लम हो जाएगा, ठीक है। अब ये जो होगा मेरा, इसको मैं कर देता हूँ फिफ्टी वन, फिफ्टी वन आपका हो जाएगा वन जीरो टू, ठीक है। वन जीरो टू का मैं, क्योंकि यहाँ पे मुझे बोल्टिंग भी करना पड़ेगा, यहाँ पे मेरा बोल्टिंग भी होगा, ठीक है। तो मैं इनको जो है यूनिट कर दूंगा। तो ये एक तरीके से मेरा इंसर्ट ऐसे बनेगा, मैं आपको यहाँ पे टू डी में दिखा दूँ सो that confusion ना हो। देखो ये वाला जो एरिया होगा आपका, देखो यहाँ से मैं इसके डायमेंशन ले लेता हूँ, तो कितना है नाइन्टी सिक्स का है ना, नाइन्टी सिक्स का। चलो वन जीरो टू में थोड़ा बड़ा भी रखूंगा, मुझे कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि बोल्टिंग रखना है। और ये जो एरिया है अराउंड मैं ट्वेंटी एम एम का रखूंगा, ठीक है, twenty M M eighteen M M रख सकते हो। और यहाँ से ये एक सर्टेन गैप है, ये एक तरीके से कॉलर है, नौ एम एम का मैंने यहाँ पे कॉलर रख लिया है, ठीक है। और ये इधर पे खत्म हो जाएगा, क्लियर। तो इस तरीके से ये आपका बन जाएगा। इसको आप अगर, अ, नाइन्टी सिक्स एम एम बनाना है तो बना सकते हो, मैं ज़्यादा बड़ा बनाऊंगा क्योंकि मुझे यहाँ पे बोल्टिंग करके इसको लॉक करना है, है ना। और, अ, दोस्तों इसमें एक चीज़ और ध्यान रखना है, अ, फॉर एग्जांपल जैसे यहाँ पे क्या है, ऑब्जेक्ट जो है राउंड होगा ना, तो इंसर्ट घूमने का चांस होता है, तो इंसर्ट में आपको डी कट लगाना पड़ेगा। तो डी कट हम कैसे लगाएंगे मैं दिखा देता हूँ, छोटी सी चीज़ें हैं, आगे आपको ये सब चीज़ें गलती नहीं होगा। तो हम इसको डी कट करेंगे, ठीक है। मैं इनको जो है आगे ले लेता हूँ इस साइड में, ठीक है। यहाँ पे हम जो है माइनस फिफ्टी कर देता हूँ, नहीं माइनस फोर्टी फाइव, फोर्टी सिक्स कर देता हूँ, ठीक है। तो ये मैं इस तरीके से एक डी कट लगाऊंगा सो डेट ये रोटेशन ना हो, है ना, सो डेट यहाँ पे रोटेशन ना हो। और इधर पे हम ऐसे फास्टनिंग लगाएंगे, एक दो तीन चार फास्टनिंग लगाएंगे साइड में इसको क्लैम्प करने के लिए। अब फास्टनिंग कैसे होगा ये भी मैं आपको अगर टॉप व्यू होगा तो मैं आपको टॉप व्यू से दिखा देता हूँ। देखो इस तरीके से फास्टनिंग हो जाएगा, ठीक है, देख पा रहे हो। इस तरीके से इसको फास्टनिंग करूंगा, एक साइड से आप देखो यहाँ पे एक डी कट लगाएंगे, सो इसको रोटेशन ना हो। और जो एयर होगा, ठीक है, जो एयर होगा वाटर होगा, इसके लिए मैं यहाँ पे इनलेट दे रखा हूँ। कंप्लीट देखना वीडियो, बहुत कॉन्सेप्ट आपको क्लियर होने वाला है। ये जो डिटेल है ना, ये छोटी मोटी जो कंपनी नहीं उसकी ड्राइंग नहीं है जो मैं आपको सिखा रहा हूँ, ये बहुत स्टैंडर्ड जो इंडिया में आता है टॉप में उसकी कंपनी का डिटेल है जो मैं करके आपको यहाँ पे समझा रहा हूँ, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे तो एक एक चीजें यहाँ पे आपको मेंटेन रखना पड़ेगा। देखो जिसको भी इस लेवल पे सीखना है ना तो आपको नंबर मेंशन दे कॉन्टेक्ट कर सकते हो। तो इसी लेवल पे तो आपको सीखने को मुश्किल ही है ना, किसी के पास आज की टाइम में इंडस्ट्री में टाइम है इस लेवल पे सिखाने के लिए, जो कि मैं तो कोई ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट की बुराई नहीं करूंगा, ना मैं किसी के आप वो करूंगा, क्योंकि ना ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट में आप सीखोगे। बहुत लोग क्या करते हैं, मेरे को फोन करते हैं कि सर मैं यहाँ से सीख रहा हूँ, ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट है, तो वहाँ पे देखो, वहाँ पे जो बंदे होंगे वो क्या होंगे, एक्सपीरियंस तो नहीं होंगे आपको, कमान कमान जैसे ऑटोकैड के मान लो ये ऐसे कमान होता है, इसको मापते हैं, बट मापना और प्रैक्टिकल चीजें आपकी बनाना डिफरेंस होती है। यहाँ पे आप एक एक चीजें प्रैक्टिकली देख रहे हो। जैसे मैंने आपको छोटी छोटी चीजें का ध्यान रखने के लिए बोला, क्या कौन सा चीजें कहाँ पे काम आएगा वो चीजें आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो अब दोस्तों देखो, अपना नीचे वाला पोर्शन का तो अपना हो गया, अभी अपने को बनाना है ऊपर वाला पोर्शन का। अब दोस्तों इसकी ऊपर वाला पोर्शन बनाते हैं, तो यहाँ से मैं स्केच लूंगा, ठीक है। इजी है चीजें, थोड़ा सा समझना है, कॉन्सेप्चुअल सब चीजें हैं। तो ये मैं कुछ लूंगा थर्टी एट पॉइंट फाइव लूंगा, ठीक है, इंटू टू, ठीक है। चलो अब इसको मैं एक्सट्रूड कर दूंगा फोर्टी एम एम का, ठीक है। तो ये जो मैं, ये जो मैं डायमेंशन ले रहा हूँ ये कहाँ से मिल रहा है, एक बार मैं आपको समझा देता हूँ। ये जो एरिया है आपको समझने में इजी होगा। देखो ये देखो, आपको मैं एक चीज़ दिखा रहा था, देखो ये हास्की का है, है ना, हास्की का है। तो देख पाओगे कितना डिटेल है यहाँ पे। देखो एक एक चीज़ का डिटेल है, फुल्ली हास्की का है, हॉट रनर का। इसको हॉट रनर वगैरह भी सीखना है वो भी मैं सिखाता हूँ, ठीक है। नंबर मेंशन है, आप कॉन्टेक्ट कर सकते हो। ये देखोगे आप ध्यान से। अब मैं ये वाली पोर्शन बनाने जा रहा हूँ, ठीक है, ये वाले पोर्शन बनाने जा रहा हूँ। मतलब यहाँ से जो ये मेरे टॉप वाले एरिया है, यहाँ से यहाँ का जो डिस्टेंस है, सॉरी, ये जो पोर्शन है यहाँ से यहाँ का डिस्टेंस कितना है, सेवेंटी टू एम एम का है, ठीक है। यहाँ पे सेवेंटी टू एम एम का है और सेवेंटी टू एम एम में, ठीक है, ये जो सेवेंटी टू एम एम है ये आपके ऊपर का प्लेट तक है। बट मुझे एक्चुअल में जो बनाना है, मैं एक बार दिखा के समझाऊंगा ना तो आपको समझ में आएगा। इतना है सिक्सटी एम एम का, और ये जो आप देख पाओगे ये आठ एम एम का है, ठीक है। और सिक्सटी एम एम, आठ एम एम, और इधर से आप देखोगे ना ध्यान से ये कितना है, सेवेंटी सेवन एम एम का, ठीक है। तो उसी अकॉर्डिंग हमें लेना है, सेवेंटी सेवन एम एम का है। और आपका जो होगा ये वाला जो एरिया होगा, मैं बाहर से बाहर ले रहा हूँ, एट्टी सिक्स का है, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है कौन सी वाली एम एम, कितना एम एम का रखना है, उसी अकॉर्डिंग आपको रखना है, ठीक है। तो हम इनको जो है एक बार सेवेंटी सेवन और आपका ये होगा सेवेंटी वन पॉइंट फाइव, ठीक है। तो ये जो होगा आपका, मैं जी दबा के देखता हूँ, ठीक है, कितना हो जाएगा, सेवेंटी सेवन लिखना है हमें, ठीक है। और ये जो है सिक्सटी एम एम का आपको एक्सट्रूड करना है, ठीक है, सिक्सटी एम एम का आपको एक्सट्रूड करना है, ठीक है, कर दिया। अब सिक्सटी एम एम के साथ ऊपर से देखो, ये ऊपर से आपकी हॉट रनर के लिए इंसर्ट भी डालना पड़ेगा इधर पे, है ना। और ये जो होगा यहाँ से हम एक काम करेंगे, आठ एम एम, ठीक है, आठ एम एम रिवर्स लेंगे और यहाँ पे हम वन साइड करेंगे, ठीक है। तो ये जो है हम इसको यूनिट करेंगे। अभी के लिए हम हॉट रनर का अभी इसमें मुझे इंसर्ट भी डालना है। तो अभी देखो यहाँ पे ये मैंने कॉलर तो बना दिया है। अब मैं इसको जो है अराउंड जो है फोर्टी थ्री होगा तो मेरा ये एट्टी सेवन का बन जाएगा, राइट, फोर्टी थ्री इंटू टू, ठीक है, डन। ये मेरा इधर तक बन गया है। अब यहाँ पे इनको सब्ट्रैक्ट कर लेना है, एक इससे एक इससे, ठीक है, सब्ट्रैक्ट कर दिया। अब हमें इसको कंपोनेंट से भी सब्ट्रैक्ट कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे हमें इनको भी हाइड कर दो। अब देखो ये जो फालतू का चीज़ है ना, ये आपको हटाना पड़ेगा, ठीक है। देखो यहाँ पे कंपोनेंट है तो आपको कंपोनेंट से भी सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो कंपोनेंट से भी हमने सब्ट्रैक्ट कर दिया। तो इनकी देखो यहाँ पे ये गैप आना चाहिए पॉइंट टू का, बीस माइक्रोन का ये गैप है, ठीक है। अब दोस्तों देखो यहाँ पे मुझे इनकी कूलिंग चैनल बनाना है, मतलब कूलिंग चैनल बोले तो देखो यहाँ पे मुझे इनकी कूलिंग चैनल बनाना है। तो ये एक तो इम्पोर्टेंट फैक्टर है क्योंकि कूलिंग मुझे यहाँ पे बनाना पड़ेगा। अब जो कूलिंग होगा इनका जो है पैरामीटर हमने डिफाइन कर रखा है। क्या पैरामीटर डिफाइन कर रखा है, जो देखो जो भी चीजें मैं लगाता हूँ ना यहाँ पे स्टैंडर्ड है, क्योंकि कंपनी अच्छा है, आपको स्टैंडर्ड लगाना पड़ेगा। यहाँ पे बारह एम एम का है, ठीक है। तो बारह एम एम का मैं एक तो ग्रुप बनाऊंगा और जो आपकी ओ रिंग लगा रखा हूँ ना, ओ रिंग आपका चार एम एम का है। तो चार एम एम का ओ रिंग में उसकी विड्थ कितना आता है, कौन बताएगा कितना आता है, पॉइंट फाइव जो है मैं इसमें रखूंगा, ठीक है। चार एम एम में आपको थ्री पॉइंट फाइव का मतलब पॉइंट फाइव आपका एंगेजमेंट रहेगा। यहाँ पे चार एम एम है, ठीक है। यहाँ पे आपको कितना आ जाएगा, ये ओ रिंग में दोनों का हम सेम रखेंगे, एक ओ रिंग से दूसरा एक ओ रिंग से और कूलिंग के गैप कितना है चार एम एम रखेंगे। कॉन्सेप्ट क्लियर है। और देखो यहाँ से जो ऊपर होगा ना, हम ऊपर से रखेंगे, ठीक है। ऊपर से हम कितना है सेवन एम एम का हम पार साइड रखेंगे, ठीक है। कॉन्सेप्ट क्लियर। अब वही चीजें हमें इसमें बनानी है। अब देखो मैं ये वाला, ये वाला सेक्शन ले लूंगा, ठीक है। कितना एम एम बोला था मैंने आपको, सेवन एम एम बोला था, ठीक है, सेवन एम एम बोला था, प्लस चार एम एम का मैंने बताया था आपको, प्लस फोर एम एम, ठीक है। यहाँ से सेवन एम एम का आप गैप रख दो, ठीक है। अब उसके बाद आपको यहाँ पे ऑफसाइड, टू साइडेड ऑफसेट रखना है। मैंने आपको कितना बताया था, माइनस थ्री पॉइंट फाइव का, ठीक है, माइनस थ्री पॉइंट फाइव का या तो ये देखो आपका ये खत्म खत्म हो गया, ठीक है। ये क्या हो गया, इसको हम ऑफसेट कर देते हैं।
ठीक है। तो ये मुझे लगता है कुछ फालतू का चीज़ें रह गया है, है ना। ओके, मैंने सब्ट्रैक्ट नहीं करा, यहाँ पे आपको सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा, सब्ट्रैक्ट सब्ट्रैक्ट सब्ट्रैक्ट, ठीक है, परफेक्ट। यहाँ पे हम ड्राफ्ट वगैरह अभी रेडियस वगैरह डालेंगे, आप इसका इतना टेंशन ना लो। अगेन मैं इधर पे जाऊंगा, कितना एम एम का गैप बताया था आपको मैंने, इधर पे चार एम एम का रखेंगे। ये मैंने कितने का बताया था आपको, चार प्लस बारह सोलह का हो जाएगा, सोलह, ठीक है। उसके बाद मैंने आपको इधर पे कितना बताया था, ये जो बताया था आपको मैंने चार एम एम का होगा, ये देखो ये चार एम एम का होगा, ये क्योंकि ये कूलिंग वाला है, ठीक है। अब यहाँ से हम इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे, ठीक है, परफेक्ट। अब नेक्स्ट आपका आएगा, अब इधर से आएगी, अब यहाँ से फिर कॉन्सेप्ट चेंज हो जाएगा, फिर इधर से चार एम एम, चार एम एम, आठ एम एम हो जाएगा, ठीक है। सब्ट्रैक्ट, इसको सब्ट्रैक्ट कर लेना है। अब यहाँ पे टू साइडेड, ठीक है, टू साइडेड यहाँ पे कितना बताया था मैंने, minus three point five, point five आपका ओरिंग टाइट रहेगा। तो ये होगा इस तरीके से कूलिंग का। हम कूलिंग में हल्का हल्का जो है यहाँ पे हम रेडियस यूज करेंगे, ठीक है, हम यहाँ पे रेडियस यूज करेंगे। मैं यहाँ पे वन पॉइंट फाइव का मैं यहाँ पे रेडियस यूज कर दूंगा, ठीक है। अगर आपको देखो रेडियस यूज करने क्या होता है ना, लेट करने में इजी होता है, ठीक है। तो मैं इस तरीके से कूलिंग का ये डाल दूंगा। तो ये मेरा कूलिंग का इंसर्ट बन गया है। अब इनकी देखो ये सब कलर तो आपको चेंज करना पड़ेगा दोस्त, यहाँ पे हम इसकी कलर जो है ना चेंज कर देंगे, ठीक है। मैंने इसमें ये कलर ले लिया, इसमें ये कलर ले लिया, और इसको मैं थोड़ा सा लाइटेस्ट कलर पे लूंगा, लाइक दिस, ठीक है। तो आपको कंफ्यूजन नहीं होगा, ये ध्यान रखना। अब ये मेरा क्या हो गया, ये मेरा जो हो गया केविटी इंसर्ट हो गया, ठीक है, केविटी इंसर्ट हो गया मेरा। अब केविटी इंसर्ट के ऊपर क्या रहेगा, जो केविटी इंसर्ट है उसके ऊपर आपकी हॉट रनर का नोजल लगेगा, मतलब ये नोजल लगेगा। अब ये देखो ये जो चीज है ना, ये जो चीज है ये तो आपको हॉट रनर वाला देगा, लेकिन मेरे पास ऑलरेडी हॉट रनर में फुल्ली हस्की का यूज कर रहा हूँ, तो मेरे पास इसका डिटेल है। जो मैं हॉट रनर का नोजल यूज कर रहा हूँ आपको मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ मैं कौन से हॉट रनर लगा रहा हूँ। यहाँ पे ध्यान से देखोगे ना, मैं जो यहाँ पे अल्ट्रा 750 का यूज कर रहा हूँ, जो मेरा यहाँ पे हॉट रनर है ना, मैं जो ये हॉट रनर का मैनीफोल्ड है, नोजल जो है मैं अल्ट्रा 750 का मैं यूज कर रहा हूँ, ठीक है। जिसका जो है यहाँ पे पूरा ड्राइंग आप देख पाओगे, ठीक है, पूरा डिटेल आप यहाँ पे हॉट रनर का देख पाओगे। अब ये जो चीजें हैं ये आपको करने में पता लगेगा, सीखने में पता लगेगा। और दूसरी चीजें ये है जो यहाँ पे हमने, अ, इंसर्ट लगा रखा है, इंसर्ट के ऊपर आपको ये सब इंसर्ट लगाना है जिसके अंदर भी कूलिंग होगा। ये जो है सब इंसर्ट है जो यहाँ पे आप इसको भी कूलिंग करना पड़ेगा, आपको ध्यान रखना, इसको भी आपको कूलिंग करना पड़ेगा, ठीक है। तो अभी क्या करते हैं, सबसे पहले मैं यहाँ पे एक स्केच ले लेता हूँ, ठीक है, स्केच ले लेता हूँ मैं इधर पे।
ठीक है। अब ये जो स्केच लूंगा मैं, ये मैं ले लेता हूँ फिफ्टी सेवन का। डन डन। अब जो ये स्केच है इसको मैं नन करता हूँ, इसको मैं जीरो कर लेता हूँ, ठीक है। अब ये जो है आठ एम एम का मैं कर लेता हूँ। देखो कभी कभी केस में हम देखो यहाँ पे आठ एम एम है, ठीक है, आठ एम एम में कराऊँ मैं। अब उनके बाद ये जो आप देख पाओगे, इनके बाद जो है ना यहाँ पे मैं दूसरा स्केच सिलेक्ट करूंगा, ठीक है। ये रहेगा आपका सोलह एम एम या पंद्रह एम एम तक, ठीक है। चलो मैं सोलह एम एम ही कर देता हूँ। अब ये जो ड्राइंग है इसके हिसाब से अगर मैं जाऊँ ना, इसके हिसाब से तो ये चार एम एम का ऑफसेट है। कितने एम एम का ऑफसेट है? चार एम एम का ऑफसेट है, ठीक है। मैं दिखा दे रहा हूँ, गलती ना करो, ठीक है। तो यहाँ पे मैं माइनस चार एम एम कर दूंगा, क्लियर। अब इनको मैं यूनिट कर सकता हूँ अब तो, ठीक है, अब यूनिट कर सकता हूँ मैं। इनके बाद दोस्त, इनके बाद यहाँ पे एक स्केच लूंगा आठ एम एम का, ठीक है। अब जो ये आठ एम एम है ना, इसको मैं पॉइंट फाइव ऑफसेट कर दूंगा, माइनस जीरो। अब जीरो पॉइंट फाइव क्यों ऑफसेट कर रहा हूँ आपको अब पता लग जाएगा। माइनस जीरो पॉइंट फाइव में ऑफसेट कर दिया, ठीक है, कर दिया, ठीक है। अब इनके बाद एक मैं स्केच लूंगा यहाँ तक रैंडमली, मैं कोई अभी साइज डिफाइन नहीं करा है, ठीक है। अब मैं इनको ही उनको यूनिट करूंगा। अब यहाँ तक मेरा यूनिट हो गया है। अब इनके बाद ध्यान से देखोगे ना, यहाँ पे देखो ना, यहाँ पे आपको एक ऑफसेट है, ये जो आप देख पाओगे ना, ये ऑफसेट है। इनके बाद एक सर्टेन डिग्री है, उसके बाद एक सर्टेन डिग्री है। अब जो ये डिग्री है, ये डिग्री मैं दिखा देता हूँ कितने का है, दस डिग्री का है। तो यहाँ से आपको ये दस डिग्री देना पड़ेगा, क्यों? क्योंकि ये ऊपर से जाके बैठेगा, ये ऊपर से जाके आपके यहाँ पे बैठ जाएगा, तो यहाँ के लिए ये जो दस डिग्री है आपको देना पड़ेगा। <laughs> ये छोटी छोटी चीज है ना, आपको कहीं से आपका डिजाइन जो है ना बहुत इंप्रूव कर देगा, आपका डिजाइन बहुत इंप्रूव कर देगा। ये दस डिग्री देखो मैंने यहाँ पे डाल दिया, ठीक है। अब देखो दोस्तों यहाँ पे इनको हाइड कर देता हूं मैं, अब इनको यूनिट कर लूंगा मैं, डन। अब ये जो देखो, ये जो मेरा ये ऑब्जेक्ट है, इसको मैं यहाँ से सब्ट्रैक्ट करूंगा, इससे इसको मैं सब्ट्रैक्ट कर दूंगा, ठीक है। सब्ट्रैक्ट हो गया। जो ये फालतू का यहाँ पे ये जो आ रहा है ना, इनको आप डिलीट कर लीजिए, ठीक है। ये मेरा इंसर्ट ऊपर का जो है मेन जो हॉट रनर का जो इंसर्ट बनेगा, ये मेरा बन के आ गया। अब इनके बाद इसको मैं सब्ट्रैक्ट करूंगा इससे यहाँ से, ठीक है। यहाँ पे इसको सब्ट्रैक्ट कर दिया है। यहाँ मैं हल्का सा सेम्फर दे देता हूँ, सो that मेरा यहाँ पे चेकआउट हो गया है। सेम्फर मतलब ये समझ लेना कि उधर पे मेरा चेकआउट करना हो गया है। अब देखो यहाँ पे ये हो गया ना, सब्ट्रैक्ट कर दिया, यहाँ पे इसको रेडियस डाल दो, कभी ये एज शार्प नहीं रहेगा, ठीक है। यहाँ पे मैं तीन का रेडियस डाल दूंगा, ठीक है। यहाँ पे मेरा रेडियस में आएगा, वहां पे शार्प है कोई बात नहीं, ठीक है। अब देखो दोस्तों यहाँ जो इंसर्ट है ना, इंसर्ट में मेरा क्या आएगा, मेरा इंसर्ट में आएगा ये जो इंसर्ट है इसको मैं एक सेम्फर दूंगा, ठीक है, एक का, ठीक है। चलो अब जो ये सेम्फर्ड है, ये सेम्फर्ड कुछ इस तरीके से देखेगा।
है ना। ये चैम्फर कुछ इस तरीके से दिखेगा। अब ये जो चैम्फर दे रखा हो यहाँ पे देखो इस तरीके से मैं कूलिंग का भी बनाऊंगा, है ना, कूलिंग का भी बनाऊंगा, कूलिंग भी देना पड़ेगा आपको। तो अब कूलिंग का कैसे दूंगा मैं, देखिएगा कूलिंग का कैसे रखना है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे जो कूलिंग दूंगा आठ का दूंगा, ठीक है। और जो आठ का कूलिंग दूंगा ना तो यहाँ पे सब्ट्रैक्ट भी करूंगा, ऑब्वियसली बात है। अब यहाँ पे इनके बाद जो मैं कूलिंग दूंगा सेम में सार का ही करूंगा, इस केस में मैं सार का ही करूंगा, माइन, माइनस फोर का, ठीक है। और यहाँ पे एक प्लस में दूंगा, क्यों? क्योंकि मुझको इसको काट के दिखाना है, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ पे आपको दिखाया ना, चार का या मैं कम का ही रखूँ, देखते हैं कितने का एक्चुअल में है। यहाँ पे थ्री का है तो तीन का ही रखता हूँ। और यहाँ पे ये भी शायद आपका कम ही होगा, टू पॉइंट फाइव मतलब तीन का, तीन का ठीक है, तीन का ही रखता हूँ तो टू पॉइंट फाइव का रख दूंगा मैं, ठीक है। मैं अपने हिसाब से दे सकता हूँ। तो यहाँ पे मैं तीन का रखूँगा, ठीक है। तो एक काम कर देता हूँ क्योंकि यहाँ पे हॉट रनर का वो भी आने वाला है। और इधर पे अगर ध्यान से हम देखते हैं ना दोस्तों, यहाँ पे अगर हम ध्यान से देखें से का है, ठीक है, तो मैं यहाँ पे भी से का ही यूज करूँगा। तो स्पेस नहीं है मेरे पास, ठीक है, स्पेस कम है, तो स्पेस कम होगा तो इसका भी ध्यान रखना पड़ेगा। और जो ये एक्सट्रूड है तो ये आपका एक्सट्रूड है, अपने चार एम एम की जगह इसको हम तीन एम एम कर लेंगे, ठीक है। अब सही है। अब देखिए दोस्तों इधर पे हम इसको क्या करेंगे, दोबारा से एक्सट्रूड करूंगा मैं। अभी तीन का यूज करना है, कितने का यूज करना है आप इसको देख लेना है। तो इधर पे हम तीन तीन का, मैं इसको तीन का ले लूंगा, तो यहाँ पे चार का डिस्टेंस ले लूंगा, तो चार प्लस ये सेवन हो जाएगा, राइट। तो सेवन इधर पे हो गया, तो इधर पे मुझे कितने का गैप देना है, चार का गैप देना है, चार का गैप देना है। यहाँ पे ऑफसेट भी रखना है, तो ऑफसेट कितने का रखना है, माइनस टू का, ठीक है। तो माइनस टू के हिसाब से डन है, डन। अब अगेन इधर पे भी मुझे यही मुझे यूज करना है, यहाँ पे इसको सिलेक्ट कर लेना है, इधर पे हमने आ गया है, यहाँ के आने के बाद टू साइडेड करके माइनस टू करके ओके डन कर देना है। तो ये देखो इस तरीके से आपका कूलिंग हो जाएगा। तो यहाँ पे देखो ओरिंग का ध्यान रखना है, कितने का ओरिंग रखना है और कितना कंप्रेशन रखना है, उसको आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पे हम एक का ही यूज करेंगे, ठीक है। इसको हटा दीजिए, डन। मैंने सिलेक्ट नहीं करा मे बी, ठीक है।
यार मेरा बार बार यहाँ पे मतलब पहले ही वो हो जा रहा है, ठीक है। एक एक का हम करते हैं, डन, ठीक है। 1.5 का कर लेता हूँ इनको, ठीक है। तो ये देखो एक तरीके से मेरा कूलिंग का बन गया, ठीक है, ये मेरा कूलिंग का बन गया। अब देखो यहाँ पे 3 का आएगा, ठीक है, 3 का आएगा तो मैं 2 का लगा रखा हूँ। ये जो है मेरा कूलिंग का बना रखा हूँ। अब इनको मैं कंट्रोल पूरा ले आता हूँ तो आप देख पाओगे कुछ इस तरीके से ये बन रहा है। और इधर पे भी देखो ना कुछ इस तरीके से आपका बनेगा। तो ध्यान रखने वाली बात है कूलिंग का, आपका जो ओरिंग वगैरह दोगे वो सही होना चाहिए। और ये जो इंसर्ट है इनका मैं कलर भी चेंज कर देता हूँ, ठीक है। तो ये रहा आपका कंप्लीट इंसर्ट, जो मेन इंसर्ट है जो आपको डिजाइन करना है। ये मेन इंसर्ट आपको इस तरीके से बनाना है। मैं फाइल को शेयर कर देता हूँ आपके साथ। और यहाँ पे हम बात करते हैं ना तो एक एक चीज़ें आपको डिटेल मिलेंगे। अगर आपको आ, कि भाई मोल बेस का डिटेल चाहिए तो मोल बेस का मैं अलग से बना रखा हूँ। तो यहाँ पे आप मोल बेस का भी डिटेल देखेंगे। देखो यहाँ पे मैनीफोल्ड प्लेट का डिटेल किस तरीके से रखना है, ठीक है। यहाँ पे डिटेल दे रखा हूँ, ये हॉट रनर का मैं दे रखा हूँ। एक एक प्लेट जो जो देखो यहाँ पे जो मेरे लेट में काम होने वाला है तो उसका डिटेल है। असेंबली शॉप ड्राइंग का मैं यहाँ पे दे रखा हूँ। बॉम्ब वगैरह कैसा ऑर्डर करना है उसके बारे में भी यहाँ पे दे रखा हूँ। एक एक प्लेट का आपको मैं यहाँ पे डिटेल मिल जाएगा, वहीं पे टेंशन नहीं लेना है। किसी का अगर डिजाइन वगैरह परचेज भी करना है तो कर सकते हैं। एक एक चीज़ का आपको डिटेल मिलेंगे। मोल चलने का गारंटी मैं लूंगा, सब चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, कोई अलग से हेडेक नहीं लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे 3 ग्राम का ये मेरा कंपोनेंट है। पहले जो मेरा three gram, three point three gram का चल रहा है तो इसको हमने 3 ग्राम कर दिया है। तो अभी ये मार्केट में आपको 3 ग्राम का मिल जाएगा, सब मिल जाएगा आपको, कोई भी हेडेक नहीं लेना है। यहाँ पे बॉम्ब वगैरह मैं सब दूंगा, उसी अकॉर्डिंग आपको मेटल वगैरह ऑर्डर करना है। तो आज के लेक्चर में इतना ही रखता हूँ। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा। कहीं पे कुछ क्वेश्चन या डाउट वगैरह पूछना है तो आप पूछ सकते हो। जिसको भी एडवांस लेवल पे क्लासेस वगैरह ज्वाइन करना है, नंबर मेंशन है, आप कॉन्टेक्ट कर सकते हो। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।